वीडियो कॉन्फरेंसिंग से जुड़े सभी लोगों से अनुरोध है कि कर्तल थ्वनी से मानेनिय प्रदानमंत्री जी का स्वागत करें जनप्रिय जनसेवक प्रदानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के मार्क दर्शन में विकसित भारत निर्माण के संकर्प को सिध्धी तक पहुचाने के लिए देश भर में अत्यादूनिक इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण का जो महा अभियान प्रदानमंत्री जी ने चलाया है आज उसी कड़ी में एक साथ 554 रेल्वे स्टेशनों के पुनरविकास का शिलान्यास पुनरविकसित विश्वस्तरियर गोंती नगर रेल्वे करने जा रहे हैं इस अभूत पूर्व और एतिहासिक कारेकरम का शुभारंब करने के लिए मैं माननिय रेल संचार एलेक्ट्रोनिक्स एवं सूचना प्रदोगी की मंत्री श्री अश्विनी वैश्णवजी से स्वागत संबोधन हेतु अनुरोद करती हूँ परमादर्निय प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी माननिय राज्यपाल महोदे माननिय मुक्य मंत्री महोदे माननिय मंत्री गर्ण सांसद गर्ण विधायक गर्ण मीडिया के साथी और देश भर में दो हजार से अधिक स्थानों पर जुड़े महनुभाव आप सबी का विश्व के सबसे बड़े स्टेशन री डेवलप्मेंट कारिक्रम में आज हर्दिक स्वागत है एक साथ 1300 स्टेशन का री डेवलप्मेंट विश्व के रेलवे इतियास में अभूत पूर्व है इतना बड़ा संकल्प केवल प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ही ले सकते हैं और इस संकल्प को सिद्धी तक ले जाने के लिए कड़ी मेहनत लगातार रिव्यू सदेव मार्क दर्शन सभी बाधाओं को दूर करना ऐसी तपस्या केवल एक तपस्वी प्रधान मंत्री ही कर सकते हैं ये हमारी जनरेशन का गौरव है कि ऐसे तपस्वी प्रधान मंत्री जी आज देश में रेलवे का काया कल्प कर रहे हैं कुछ महिनों पहले प्रदान मंत्री जी ने 508 स्टेशनों का भूमी पूजन किया था, इन सभी स्टेशन पर अच्छी प्रोग्रेस है, काम तेजी से चल रहा है, आज 554 स्टेशन का भूमी पूजन मानने प्रदान मंत्री जी करेंगे, इन सभी स्टेशनों पर भी तेजी से क करने का संकल्प लेंगे आगामी महिनों में इन में से कई स्टेशन इनागरेशन के लिए तयार होंगे पिछले दस वर्षों में प्रदानमंत्री जी ने रेलवे में कई नए रिकॉर्ड बनाये हैं 31,000 किलोमेटर नई रेलवे लाइन बनी है याने इटली और फ्रांस जैसे देशों के रेलवे नेटवर्क में जितनी रेलवे लाइन है उससे जादा रेलवे लाइने पिछले दस वर्षों में भारत में मोदी जी ने जोड़ी है 2014 में मात्र चार किलोमेटर प्रति दिन नई रेलवे लाइने बनती थी आज 15 किलोमेटर प्रति दिन नई रेलवे लाइन तयार हो रही है इस वर्ष 5500 किलोमेटर रेलवे लाइन भारत के रेलवे नेटवर्क में जुड़ेगी याने स्विच्जलेंड के रेलवे नेटवर्क के जितनी रेलवे लाइन इस वर्ष बारत में जुड़ेगी दस वर्षों में 40,000 किलोमीटर रेलवे लाइन को डीजल से रेलवे में विजली पर शिफ्ट किया है यहाँ जर्मनी के रेलवे नेटवर्क से भी अधिक है वंदे भारत ट्रेन आज के एस्पिरेशनल यूथ को भारत में विश्व इस्तर की यात्रा का आनन दे रही है ट्रेन भी रिकॉर्ड स्तर पर सफल हुई है पहली दो ट्रेन के अनुभव से 50 और ट्रेन की मैनेफेक्श्रिंग स्टार्ट हो गई है 2014 में रेलवे के पुल और अंडर पास यानि आरूबी आर्यूबी दीमी गती से बनते थे वर्ष में मात्र 415 की आसत थी आज प्रदानवंत्री शिन्दरेंद्र मोदी जी प्रती वर्ष एक हजार से अधिक पुल और अंडर पास बना रहे है मुंबई से एमदबाद की बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट भी अब 280 किलोमेटर से अधिक बन गया है कश्मीर में धारा 3078 से काम में तेजी आई चिनाब और अंजी के पुल बनकर तयार हुए 97 किलोमेटर टैनल बनी आज बारामुला से श्रीनगर और श्रीनगर से संगलदान तक ट्रेन से यात्रा संबब हो गई है इसी तरह नौर्थ इस्ट में रेलवे नेटवर्क पर एतिहासिक काम हुआ है उत्तर हो दक्षेन हो पूरब हो पस्चिम हो देश के हर शेत्र में मानने प्रधान मंत्री जी ने बिना किसी भेदबाव के सबका साथ सबका विकास इसी मंत्र के साथ काम किया है माने प्रधान मंत्री जी आप विक्सित भारत का फाउंडेशन स्थापित कर रहे हैं भारत वर्ष सदियों तक आपका रिनी रहेगा रेलवे को इतना समय देने के लिए लगातार मार्ग दर्शन देने के लिए और रिकॉर्ड बजट देने के लिए एक सो चालिस करोर देशवासी आपको सदैव आभार प्रकट करते हैं वारत माता की जै जै हिंद बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद मालनी मंत्री जी कितने स्थान प्रकार कम हो रहा है अगर गवरनर वगरे पहुंचे हैं मंत्री पहुंचे उसकी कुछ जानकारी है तो अगर बता सकते हैं तो बताईए जी सर करीब दो हजार 21 स्थानों पर लोग जुड़े हैं और करीब 40 लाख टोटल लोग जुड़े हैं आज 2021 पर मानिया गवरनर्स 20 лег साब और गवरनर्स आप जुड़े हैं इस करिक्रम में मैनिय मुख्यमंत्री गड 11 स्थानों पर जुड़े हैं 11 राज्यों में Honorable Deputy Chief Ministers 8 जुड़े हैं 14 Union Cabinet Ministers जुड़े हैं ministers प्रिश्टर्स अफ स्टेट 26 जुड़ें सर और राज्यों में मंत्री 156 जुड़े हैं पांसो नबे सांसत जुड़े हैं और 1196 विधायक जुड़ें कई दिनों तक कारिकरम में स्कूल के छात्रों ने भाग लिया करीब पिछले 20-25 दिन से कारिकरम चल रहा है जिसमें छात्रों ने एक विक्सित भारत की कलपना में कैसे उनका स्टेशन बनेगा कैसे वो रेलवे में देखते हैं उस विशे को लेके कुई स्वे ड्रॉइंग हुए और कई जी के ड्रॉइंग कॉंपिटेशन्स हुए चात्रों ने बहुत बड़ी संख्या में भाग लिया ऐसा हुआ है कि आधैनिय प्रधान मंत्री जी से अग्र है कि 554 रेलवे स्टेशनों के पुनर्विकास का शिलान्यास पुनर्विकसित विश्वस तरियर गोंत पुरी नगर रेलवे स्टेशन का उद्खाटन तथा 1500 से अधिक रोट ओवर ब्रिच और अंडर पास का शिलान्यास तता राष्ट्र को समर्पन रिमोट का बटन दबा कर करें करष गज दूतल दया है आज के इस कारेक्रम के माध्यम से देश में रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर के एक नए युग का आरंध हो रहा है। आए देखते हैं प्रधानमंत्री जी द्वारा देश वासियों को दी जा रही रेलवे परियोजनाओं की सौगाट पर बनी एक लभूफे। भारतीय रेल जिसे लेकर महज एक दशक पहले तक एक आमधारना थी कि इसमें बदलाव और सुधार नहीं हो सकता। पर नामुम्किन को भी मुम्किन बनाने वाले देश के दूर दर्शी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के निरनायक नेत्रत्व में रेलवे में बदलाव के लिए हुए अथक और समग्र प्रयास। रए भारत की रेल को आधुनिक कलेवर देने के लिए पिछले तस सालों में रिकॉर्ड बारा लाग करोड रुपे का किया गया निवेश। और बदल गई रेलवे की तस्विली। हारतिय रेलवे आज एक बहुत बड़े ट्रांस्फर्मेशन के दोर से गुजर रही है। इस दसक के अंततक देश भर में स्टेशनों के सौंदर्य करण एवं आधुनिकी करण का काम बड़े स्तर पर एक अभूत पूर्व गती से हो रहा है। यात्री सुविधाओं को बढ़ाने और रेलवे इंफ्रस्ट्रक्चर को विश्व स्तरिय करने के लिए तेरा सौ से अधिक रेलवे स्टेशनों को अमरित स्टेशनों के रूप में पुनर विकसित किया जा रहा है। अमरित भारत स्टेशन योजना के अंतरगर भोपाल का रानी कमलापती स्टेशन हो, गुजरात का गांधी नगर क्यापिटल स्टेशन हो, बेंगलूरू का सर एम विश्वेश्वरयय टर्मिनस हो या श्रीराम जन्म भूमी स्थित अयोध्या धाम स्टेशन आज बदलते भ अब भारत में भी ऐसे स्टेशन बन रहे हैं से युक्त पुनर विक्सित गूंती नगर रेलवे स्टेशन हो, और कर रहे है वर्चुल शिला न्यास, तेश भर में पात्सौ तिरपन रेलवे स्टेशनों के पुनर विकास नहीं हो, ये अम्रित स्टेशन बनेंगे सिटी सेंटर, जो हमारी महान संस्कृती, लोक विरासत और स्थानिय वास्तुकला को दर्शाएंगे। सुगम, रेल और सडक यातायाद तथा रेलवे क्रॉसिंग पर सुरक्षा सुनिश्चित करने एवं यात्रा में समय की बचत के लिए देश भर में ओवर ब्रिज और अंडर पास का लगातार हो रहा है निर्माण। दो हजार चौधा से दो हजार तेईस के दोरां दस हजार से अधिक रेल लाइम के ओवर ब्रिज और अंडर ब्रिज का काम पूरा हुआ है। इसी कड़ी में आज प्रधान मंत्री जी कर रहे हैं शिला म्यास और लोकारपण। देश भर में 1500 रोड ओवर ब्रिज और अंडर पास का। भारत कैसे बदल रहा है। सपने कैसे सच हो सकते हैं। ये देखना हो तो आज इसका एक उत्तम उधारान भारतिय रेलवे भी बन रहा है। देरबाण की अभूतपूर्व रफ्तार की बोधी सरकार की कैरेंटी से सुनिश्चित होगा विक्सित भारत का संकर्ट। चय हिंद। प्रधान मंत्री जी से विनम्र निवेदन है कि आज के इस एतिहासिक अफसर पर अपने उद्बोधन से हम सभी का मार्क दर्शिन करें। नमस्कार आज का एक आरकम नए भारत की नई कार्य संस्कृति का प्रतीख है। आज भारत जो करता है अभूत पुर्वस्पीड से करता है। आज भारत जो करता है अभूत पुर्वस्केल से करता है। आज के भारत ने छोटे छोटे सपने देखना छोड़ दिया है। हम बड़े सपने देखते हैं और उन्हें पूरा करने के लिए दिन रात एक कर देते हैं। यही संकल्प इस विक्षित भारत विक्षित रेलवे कारकम में दिख रहा है। मैं इस कारकम में देश भर से जुड़े सभी साथियों का अभिनंदन करता हूँ। हमारे साथ पांसो से अधिक रेलवे स्टेशनों और डेड़ हजार से जादा दूसरी जगों से लाखों लोग जुड़े हैं। अलग-अलग राज्यों के मानेनी राजपाल्थरी, माने मुख्यमंत्री गाण, केंद्रो राज्य सरकारों के मंत्री गाण, सांसद गाण, विधाय गाण, और सानी जन प्रतिनिती, प्रभुद्ध नागरीक, पद्म पुरश्कार जिनको सम्भानित मिलाए। ऐसे वरिष्ट मानुबाव, भारत के महत्वपून जीवन, जमानी खपाने वाले, हमारे स्वातंत्र से नानी प्रिडम पाइटर, और हमारी भावी पीडी, युवाव साती भी, आज हमारे साथ है। आप सभी की उपस्तिती में, आज एक साथ रेलिवे से जुड़ी, दो हजार से अधिक परियोजनाओं का सिलान्यास और लोकारपण हुआ है। अभी तो इस सरकार के तीसरे टम की शुरुवात जून महिने से होने वाली है। अभी से जिस केल पर काम होना शुरू हो गया है, जिस स्पीड पर काम होना शुरू हो गया है, वो सब को हैरत में डालने वाला है। कुछ दिन पहले मैंने जम्मू से एक साथ IIT, IIM जैसे दर्जनों बड़े सिक्षां सहुस्ताओं का लोकारपण किया। कल ही मैंने राजकोर्ट से एक साथ पांच एम्स और अनेक मेडिकल सहुस्तानों का लोकारपण किया। और अब आज का ये कारकम है, आज 27 राज्जों के करीब 300 से अधिक जिलों में साड़े 500 से ज़्यादा रेल्वे स्टेशनों के काया कल्प का सिलान्यास हुआ है। आज उपी के जिस गोमती नगर रेल्वे स्टेशन का लोकारपण हुआ है, वो वाकई कमाल का दिखता है। इसके अगावा, आज 1500 से ज़्यादा रोड, ओवर ब्रीच, अंडर प्रास, इसकी परियोजनाएं भी इसमें शामिल है। चालीस हजार करोड रुपिय की ये परियोजनाएं एक साथ जमिन पर उतर रही है। कुछ महिने पहले ही हमने अमरुत भारत स्टेशन योजना की शुरुवात की थी। तब भी 500 से अधिक स्टेशन के आधुनी करण पर काम शुरू हुआ था। अब ये कारकम इसे और आगे बढ़ा रहा है। ये दिखाता है कि भारत की प्रगति की रेल किस गती से आगे बढ़ रही है। मैं देश के विबिन राज्यों को वहां के सभी मेरे नागरिक बाई बेहनों को अनेक अनेक शुप कामनाई देता हूं। साथियों मैं आज विजह ये शुप से अपने युवा साथियों को बहुत बदाई देना चाहता हूं। मोदी जब विक्सिद भारत की बात करता है तो इसके सुत्रधार और सबसे बड़े लाभारती देश के युवा ही है। आज की इन परियोजनाओं से देश के लाखों नवजवानों को रोजगार और स्वरोजगार के नए अवसर मिलेंगे। आज रेल्वे का जो ये काया कल्प हो रहा है ये उन साथियों को भी लाभ देगा जो स्कूल, कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं। ये काया कल्प उनके भी बहुत काम आएगा जो 30-35 वर्सों से कम आयू के हैं। विक्सिद भारत युवाओं के सपनों का भारत है। इसलिए विक्सिद भारत कैसा होगा ये ताय करने का सबसे अधीक हक वो भी उनी को है। मुझे संतोस है कि देश भर के हजारों विद्यारतियों ने अलग-अलग परधाओं के माध्यम से विक्सिद भारत के रेलिवे का सपना सामने रखा। इन में से अनेक युवा साथियों को पुरसकार भी मिले हैं। मैं सभी को बहुत सुपकामनाई देता हूँ। मैं देश के हर जवान को, हर नवजवान को बताना चाहता हूँ कि आपका सपना, आपका सपना ही मोदी का संकल्प है। आपका सपना, आपकी मेनत और मोदी का संकल्प यह विख्सीत भारत की गरंटी है। साथियों, मुझे खुशी है कि यह जो अमरत भारत स्टेशन है, विरासत और विकास दोनों के प्रति होंगे। जैसे ओडिसा के बालेश्वर रेल्वे स्टेशन को भगवान जगनात मंदिर की थीम पर डियाइन किया गया है। सिक्किम के रंगपो रेल्वे स्टेशन पर आप लोगों को स्थानिय वस्तुकला का प्रभाव दिखेगा। राजस्तान का सांगनेर रेल्वे स्टेशन सोलवी शताब्दी की हैंड ब्लोग प्रिंटिंग को दर्सांता है। तमुल नाडू के कुम्ब कॉनम स्टेशन का डिजाइन चोल काल के वस्तुकला पराधारित है। अम्दाबाद रेल्वे स्टेशन मोडेरा सुर्य मंदिर से प्रेरित है। गुजरात में द्वार का स्टेशन द्वार का दीश मंदिर से प्रेरित है। आइटी सिटी गुनकाओं का रेल्वे स्टेशन आइटी के लिए ही समर्पित होगा। यानि अम्दाबाद स्टेशन उस शहर की विशेश्ता से दुनिया को परिचित कराएगा। इन स्टेशनों के निर्मान में दिव्यांगों और बुजुर्गों उनकी सुविधा का भी विशेश ध्यान रखा गया है। साथियों, बीते दस वर्चों में हम सभी ने एक नया भारत बनते देखा है। और रेलवे में तो परिवर्तन, साक्षात हम अपनी आँखों के सामने देख रहे हैं। जिन सुविधाओं की हमारे देश के लोग कल्पना किया करते थे। लोगों को लगता था कि काश भारत में ये होता तो, लेकिन आप देखिये जो कभी आप कल्पना में सोचते थे। आज हम आँखों के सामने होता हुआ देख रहे हैं। एक दसक पहले तक बंदे भारत जैसी आधुनिक सेमी हाइश्पीड ट्रेन के बारे में कभी सोचा था, सुना था, किसी सरकार ने कभी बोला भी था। एक दसक पहले तक अमरिद भारत जैसी आधुनिक ट्रेन की कल्पना बहुत मुश्किल थी। एक दसल पहले तक नमो भारत जैसी शांदार रेल सेवा के बारे में किसी ने कभी सोचा नहीं था। एक दसल पहले तक विश्वास ही नहीं हो पाता था कि बारतिय रेल का इतनी टेजी से बिजली करण होगा। एक दसल पहले तक ट्रेन में स्वच्चता स्टेशन पर सफाई ये तो बहुत बड़ी बात मानी जाती थी। आज ये सब रोज मरा की जिन्दिकी का हिस्सा बन गए है। एक दसक पहले तक मानव रहीत फाटक भारतिय रेल की एक पहचान बन चुकी देख आम तस्वीर थी। आज ओवर ब्रीच, अंदर ब्रीच से वे रोगटोक और दुरगटना रहीत आवाज जाही सुनिश्चित हुई है। एक दसक पहले तक लोगों को लगता था कि एरपोर्ट जैसी आधुनिक सिवाएं सुविधाएं चिर्फ पैसे वाले लोगों के भी बागे में हैं। आज के लोग रेलिवे स्टेशन पर भी एरपोर्ट में जैसी सुविधा होती है ना वो सुविधा रेलिवे में सपर करने वाला मेरा गरीब भाई बहन भी उसका लाब ले सकता है। साथियों दसकों तक रेलिवे को हमारे यहां की स्वार्त भरी राजनिति का शिकार होना पड़ा। लिकिन अब भारती रेलिवे देश वास्यों के लिए इज और ट्रावेल का मुख्या आधार बन रही है। जिस रेलिवे के हमेशा घाटे में होने का रोना रोया जाता था। आज वो रेलिवे परिवर्तन के सबसे बड़े दोर से गुजर रही है। यह सब कुछ आज इसलिए हो रहा है क्योंकि भारत ग्यारावे नंबर से चलांग लगाकर पांचवे नंबर की अर्थे वबस्ता बना। दस साल पहले जब हम ग्यारावे नंबर पे थे तब रेलिवे का उसट बजट 45,000 करोड रुपिय के आस्पाद रहता था। आज जब हम पांचवे नंबर की अर्थिक ताकत है तो इस वर्ष का रेलिवे बजट डाई लाग करोड रुपिय से अधिक का है। आप कल्पुना कीजिए जब हम दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक महासक्ति बनेंगे तो हमारा सामर तक कितना अधिक बड़ेगा। इसलिए मोधी भारत को जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता बनाने के लिए जी जान से जुटा है। लेकिन साथियों आपको एक और बात ध्यान रखनी हैं। नदी नहर में पानी चाहे कितना भी क्यों न हो। अगर मेड तुटी हुई हो तो किसान के खेट तक बहुत कम पानी पहुचेगा। इसी तरह बजेट चाहे कितना भी बड़ा हो। अगर गोटाले होते रहें, बेवानी होती रहें, तो जमीन पर उस बजेट का असर कभी नहीं दिखता। बीते दस वर्षों में हमने बड़े बड़े गोटालों को सरकारी पैसे की लूट को बचाया है। इसलिए बीते दस वर्षों में नई रेल्वे लाइन बिछाने की गती दोगुनी हो गई। आज जम्मू कश्वीर से लेकर नौर्थ इस तक ऐसे स्थानों तक भी भारतिय रेल पहुंच रही हैं, जहां लोगों ने कभी कलपना भी नहीं की थी। इमान बारी से काम हुआ, तभी डाई हजार किलोमेटर से अधीक डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर का काम हुआ है। यानि आपने टेक्स के रूप में, टिकट के रूप में जो पैसा दिया, उसकी पाई पाई आज रेल यात्रियों के हित में ही लग रही है। हर रेल टिकट पर भारत सरकार करीब करीब पचास परसेंट डिस्काउंट देती है। साथियों, जैसे बैंक में जमा पैसे पर ब्याज मिलता है, वैसे ही इंफ्रास्रक्चर पर लगी हर पाई से कमाई के नए साधन बनते हैं। नए रोजगार बनते हैं। जब नए रेल लाइन बिच्ती है, तो मद्दूर से लेकर इंजिनियर तक अनेक लोगों को रोजगार मिलता है। सिमेंट, स्टील, ट्रांस्पोर्ट जैसे अनेक उद्योगों दुकानों में नई नोक्रियों की संभावनाय बनती है। यानि आज जो ये लाखो करोड रुप्य का निवेश हो रहा है, ये हज़ारों प्रकार के रोजगार की गारंटी भी है। जब स्टेशन बड़े और आधुनिक होंगे, जादा ट्रेने रुकेगी, जादा लोग आएंगे, तो आसपास रेडी पट्री वालों को भी इससे फाइदा होगा। हमारी रेल, छोटे किसानों, छोटे कारीगरों, हमारे विश्व कर्मा साथियों के उत्पादों को बढ़ावा देनी वाली है। इसके लिए वन स्टेशन, वन प्रोडक्ट योजरा के तहर स्टेशन पर विशेज दुकाने बनाई गई है। हम रेलवे स्टेशनों पर हजानों स्टॉल लगाकर उनके उत्पाद बेचने में भी मदद कर रहे हैं। साथियों, भारतिय रेल यात्री सुर्विधा ही नहीं है, बलकि देश की खेती और अउद्योगीक प्रगति का भी सबसे बड़ा वाहक है। रेल की गती तेज होगी तो समय बचेगा। इससे दूद, मचली, फल, सबजी ऐसे अनेक उत्पादान तेजी से मारकोट पहुंच पाएंगे। इसमें उद्योगों की लागत भी कम होगी, इसे मेकिन इंडिया को आत्मंदिर भर भारत अभियान को गती मिलेगी। आज पूरी दुनिया में भारत को निवेश के लिए सबसे आकरसक माना जा रहा है। इसका एक बड़ा कारण ये आधुनिक इंफ्रासक्चर भी है। आने वाले पाँच वर्सों में जब ये हजारों स्टेशन आधुनिक हो जाएंगे, भारतिय रेल की ख्षमता बढ़ जाएगी, तो निवेश की एक और बहुत बड़ी क्रांती आएगी। भारतिय रेल को अपने काया कल्प के इस अभ्यान के लिए मैं एक बार फिल अनेक अनेक शुक्कामनाई देता हूं और सभी देश वासियों को भी एक साथ इतना बड़ा कारकम का हिस्सा बनना। एक ही कारकमा में लाखों लोगों का जुड़ना। सभी अधने मुख्यमंत्रियों का समाई निकालना, गवर्नर्सी का समाई मिलना ये अपने आप में आज का ये कारकम शायद हिंदुस्तान में एक अनेक प्रकार की नई संस्कृति को लेकर गया है। मैं मानता हूँ ये रचना बहुत ही उत्तम प्रकार की आजके कारके में रचकना बनी है। आगे भी हम इसी प्रकार से समय का सरवादिक अच्छा उप्योग करते हुए विकास की गति को एक साथ चारों दिशाव में तेजी राएंगे। ये आज कि हमने देख लिया है। आपको भी मेरी बहुत-बहुत सुपकामना हैं। बहुत-बहुत धन्यवाद। तो प्रदारमंत्री नरेंद्र मोदी को आप सुन रहे थे। रेल परियोजनाओ की सौगात की तहट आज प्रदारमंत्री नरेंद्र मोदी ये संबोधन दे रहे हैं। किया जाएगा। और ये देखिए ये एक एक करके ये जो परियोजनाओ की जो जिनका शलान्यास होना है लोकारपन होना है। उनकी तस्वीरे हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। ऐसे बहुत सारे ओवर ब्रिज हैं अंडर पास हैं जिनका शलान्यास आज प्रदारमंत्री नरेंद्र मोदी करने जा रहे हैं। और ये इस वक्त शलान्यास कर दिया है। पांसो तरे पन रेलवे स्टेशन्स के पुनर विकास का शलान्यास प्रदारमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से किया गया है। उसी की ये पटशिला आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। और सभी देश के अलग-अलग राचु के मुख्यमंत्री वर्चुली इस कारिकरम में जुड़े हुए हैं प्रदारमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ क्योंकि ये सौगात पूरे देश को दी गई है।